नमस्कार, कार्यक्रम मंजिल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ विश्वबंधु पाण्डेय। दर्शकों, जैसा कि आप जानते हैं, हम अपने इस कार्यक्रम में विभिन्न विषयों पर बातचीत करते हैं, विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं पर बातचीत करते हैं, जिससे आपको एक बेहतर मार्गदर्शन मिल सके और आप अपने भविष्य को सुंदर बना सके। आज के हम अपने इस कार्यक्रम में एक बेहद खास विषय पर बात कर रहे हैं, योग विज्ञान में करियर संभावनाएं। और इस विषय पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ प्रोफेसर डॉक्टर कंचन जोशी, जो कि एचओडी हैं योग विभाग एसजीआरआई यूनिवर्सिटी देहरादून के। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है doordarshan uttarakhand के स्टूडियो में।
धन्यवाद सर, धन्यवाद।
आज जैसा कि हम अपने इस कार्यक्रम में, हमारे ये कार्यक्रम मंजिल है और इस कार्यक्रम के माध्यम से हम चाहते हैं कि जो विद्यार्थी हैं, जो बच्चे हैं, वो अपने भविष्य को लेकर के जागरूक हो सकें और अपने भविष्य को अच्छा बना सकें। आज जिस तरीके से हम योग विज्ञान में संभावनाओं को लेकर के बातचीत कर रहे हैं, तो सबसे पहले डॉक्टर साहब हम जानना चाहेंगे कि योग आखिरकार क्या है। हालांकि आज के समय में योग की जो उपयोगिता है वो काफ़ी व्यापक है, काफ़ी अधिक है। जी
जी, तो योग जो है ये एक ऐसी प्रदत्त विद्या है जो हमारे ऋषि मुनियों ने के द्वारा चलती हुई आई है। अगर हम अपने आदि ग्रंथों की बात करें तो गीता एक बहुत प्रमुख ग्रंथ है।
जी।
उसमें भगवान श्री कृष्ण ने कहा भी है अर्जुन से कि हे अर्जुन, ये योग जो है वो अनादिकाल से चला हुआ आया है, पर ये योग ये लुप्त हो गया, मैं इस योग विद्या को पुनः तुम्हें बताता हूँ।
जी।
अगर हम इसके प्रवर्तक की बात कहें तो हिरण्यगर्भ योगस्य वक्ता नान्य पुरातन, हमारे उसमें आता है कि सांख्यस्य वक्ता कपिलः परम ऋषि च उच्यते, हिरण्यगर्भ योगस्य वक्ता नान्य पुरातन। तो स्टूडेंट्स को ये मालूम भी होना चाहिए, क्योंकि आप योग की बात कर रहे हैं, कैरियर की बात कर रहे हैं, कि जो योग की यात्रा है वो बहुत लंबी है।
जी।
तो योग अगर हम शब्द की बात कहें तो योग जो शब्द है वो पाणिनि संस्कृत व्याकरण की युज धातु से योग का प्रादुर्भाव हुआ है।
जी।
और इसके अगर हम और डीप जाएं तो इसके तीन अर्थ होते हैं। पहला युज धातु का अर्थ कहा गया है युज संयमने, कि how to control your sense organ. तो संयम को योग कहा गया है कि अगर व्यक्ति का अपने आप में संयम हो जाए तो उसे योग कहते हैं। दूसरा जो शब्द आता है युजर योगे, युजर योगे का मतलब है कि जोड़ना। अब जोड़ना किसको? आत्मा और परमात्मा का मिलन। अगर हम ग्रंथों को पढ़ते हैं तो आत्मा और परमात्मा के मिलन को भी योग कहा गया है। तो हम अपने आप को किसी हायर कॉन्शियसनेस के संग, उच्च कॉन्शियसनेस के संग अगर जोड़ें तो वो भी योगी है। और तीसरी आती है युज समाधु। अब युज समाधु का मतलब है कि योग का जो परम लक्ष्य है, जो हमारे ग्रंथों में भी बताया गया है, तो वो कहा गया कि योग का जो लक्ष्य है वो समाधि की अवस्था को प्राप्त कर रहे हैं। कि समाधि जिसे कहा गया है कि एक हायर स्टेज है, और अगर हम और ग्रंथों में जाएं अपने तो महर्षि पतंजलि कृत पातंजलि योग सूत्र है, क्योंकि महर्षि पतंजलि को योग का प्रवर्तक तो नहीं कह सकते, पर महर्षि पतंजलि ने जितना भी योग का मटेरियल था उसको माला के रूप में बड़े अच्छे से संजोया। तो जिस ग्रंथ का उन्होंने निर्माण किया उस ग्रंथ का नाम है पातंजलि योग सूत्र। तो वहाँ अगर हम जाएं तो वहाँ योग की जो डेफिनेशन हमें मिलती है वहाँ मिलती है कि योगस चित्तवृत्ति निरोधा, कि इस चित्त के अंदर, चित्त कह सकते हैं आप, जैसे हम अगर इंग्लिश में कहें तो हमको एक ही वर्ड आता माइंड, लेकिन अगर हम फिलॉसफी में जाएं, क्योंकि योगा जब आपने पूछा कि योग है क्या, तो योग क्या है, एक फिलोसफिकल पार्ट भी है, दर्शन है।
जी। जी।
तो पतंजलि योग सूत्र जो है वो दर्शन का ही पार्ट है। तो वहाँ वो कहते हैं कि आपका जो चित्त है, मन बुद्धि चित्त अहंकार की बात की गई है, और उस जो चित्त है, चित्त को कह सकते हैं अगर सरल शब्दों में समझना है कि स्टोर हाउस ओवर संस्कार, जहाँ हमारे जितने संस्कार हैं, ये जन्म जन्म की ये यात्रा है, इसके जितने संस्कार हैं वो चित्त में स्टोर रहते हैं।
जी।
और जब इस चित्त में आपकी वृत्तियाँ, वृत्तियाँ का मतलब है डिस्टर्बेंस, आपको बाहर से कोई सूचना आई, आपकी इंद्रियों ने ग्रहण करी और आपका जो अंदर से आप डिस्टर्ब हो गए, तो उनकी चित्त की वृत्तियों को रोकना ही योग कहा गया है।
बिल्कुल। जी डॉक्टर साहब, आपने बहुत ही गंभीरता से और व्यापक ढंग से योग के बारे में बताया है और योगा कर्मसु कौशलम, और योग से सभी कार्यों में कुशलता हासिल होती है, मन मस्तिष्क में शांति मिलती है।
जी। जी जी स्किल। जी जी।
योगिक साइंस, योग विज्ञान जो है, सबसे पहले तो हम यही जानना चाहेंगे कि ये विज्ञान का विषय है या कला का विषय है, आर्ट्स का सब्जेक्ट है, ये क्या विषय क्या है?
जी। ये आपने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है, क्योंकि योग, मैं आपको फिर कहूँगा, our scientist are, जितने योगीज थे, they are great scientist, they know how to coordinate your body and mind.
जी। ji.
तो अगर हम विषय की बात कहें तो बच्चे जो विषय की बात करते हैं तो अभी ये जो विषय है ये आर्ट, कला के अंतर्गत आता है, क्योंकि जहाँ भी ये सब्जेक्ट चलता है वो ह्यूमैनिटीज़, मानवीय एंड सामाजिक जो हमारा संकाय है उसके अंतर्गत आता है।
जी।
और यूजीसी भी, जो अभी हम आगे चर्चा करेंगे इस पर कि यूजीसी जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है वो भी जो इसकी परीक्षा कराती है तो वो यूजीसी एनटीए के अंदर, अब तो नेशनल टेस्ट एजेंसी आ गई, उसके अंतर्गत कराती है। तो अभी प्रोग्रेस में है, क्योंकि कहीं-कहीं एम्स में, और जब जैसे जैसे हम रिसर्च में बढ़ रहे हैं आगे, माननीय प्रधानमंत्री जी के निर्देशन में जो काम चल रहा है अभी डेवलपिंग है, और आने वाले समय में ये साइंस में ज़रूर आ जाएगा।
जी। योग के क्षेत्र में जो शिक्षा को प्राप्त करने की बात करते हैं, तो यहाँ पर योग जो सब्जेक्ट आपने कहा कि कला का सब्जेक्ट है, तो इसमें शिक्षा को किस तरह से प्राप्त किया जा सकता है?
जी। जी जी। इसमें शिक्षा को प्राप्त करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो हमारा आयुष डिपार्टमेंट है, तो वहाँ वाईसीबी, बच्चे लोगों को कम मालूम होता है, वाईसीबी कहते हैं योगा सर्टिफिकेशन बोर्ड, कि आप कोई कोर्स कर रहे हो लेकिन उसको सर्टिफाइड होना चाहिए। तो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड से ये स्टार्ट होता है कि आफ्टर ट्वेल्थ आप वाईसीबी जिसे कहते हैं योगा सर्टिफिकेशन बोर्ड की वेबसाइट में जाकर, डिपार्टमेंट ऑफ आयुष इसको देखता है, हमारा आयुष मंत्रालय, तो उस पर जाकर आप कर सकते हैं।
जी।
तो उसमें कई सर्टिफिकेशन हैं। एक तो आपका योगा प्रोटोकॉल इंस्ट्रक्टर करके एक पहला इसका जो पोस्ट निकलती है उसको कर सकते हैं।
जी।
सेकंड आप इसमें कर सकते हैं योगा ट्रेनर की कोर्स निकलती है एंड टीचर, और देन वेलनेस सेंटर, तो योगा वेलनेस इंस्ट्रक्टर करके एक पद निकलता है। उसके बाद हम आपका योगा इवेल्यूटर एंड योगिक टीचर करके भी हम इसमें पद निकलता है वाईसीबी में।
जी।
देन असिस्टेंट योगा थेरेपिस्ट, अगर आपको असिस्टेंट बनना है, क्योंकि टेन प्लस टू की जहां हम बात करते हैं, क्योंकि आगे कोर्स की चर्चा करेंगे हम, टेन प्लस टू में हम आपका असिस्टेंट भी भर सकते हैं, और देन लास्ट में फिर योगा थेरेपिस्ट हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो बात करें आयुष में।
बिल्कुल।
और आमतौर पे हम बात, बात कर सकते हैं तो जो स्टूडेंट्स हैं वो आफ्टर ट्वेल्थ, चाहे वो आर्ट से पढ़े हों, क्योंकि हमने ये भी बताया भी कि आर्ट का विषय है साइंस का, तो अभी जो गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है यूजीसी की कि आप आर्ट मीडियम के हों या साइंस मीडियम के, इसके फ़र्क नहीं पड़ता।
जी।
जब आप ग्रेजुएशन में एडमिशन लेते हैं तो आप बीएससी में एडमिशन लेंगे, बैचलर ऑफ साइंस, तो वहाँ आपका साइंस का सब्जेक्ट जिसको हम एनाटॉमी कहते हैं, क्योंकि अभी हम थेरेपी की बात करेंगे तो अगर आपकी एनाटॉमी वीक है बच्चों की तो हम थेरेपी नहीं कर सकते, तो तब जाकर बीएससी में बच्चा एडमिशन लेता है बैचलर ऑफ साइंस में।
जी।
उसके बाद देन आफ्टर ग्रेजुएशन, अब तो नई एनईपी में बच्चों के लिए वैसे भी बहुत अच्छा है, क्योंकि नई शिक्षा नीति जो 2020 है, एनईपी 2020, वहाँ योग को एक विशेष जगह स्थान मिला है।
जी।
वो स्थान ऐसे मिला है कि जितना आजकल स्टूडेंट है कैसे अपनी स्कूल स्किल को डेवलप कर सके, तो स्किल डेवलपमेंट को देखते हुए एक सामान्य विषय के रूप में योग को स्थान मिला है, जिससे बच्चा अपने स्किल को डेवलप कर सके, उसके अंदर इमोशनली मैच्योरिटी आ सके, स्ट्रेस, एंजाइटी, एग्जामिनेशन स्ट्रेस, इन सबको देखते हुए हर बच्चे को वो ज़रूरी है कि वो बास्केट से उस सब्जेक्ट को चॉइस कर सकता है। ये एक बहुत अच्छा नई शिक्षा नीति में योग को स्थान मिला है।
जी। डॉक्टर जोशी, ये तो बात हुई कि प्रोफेशनल कोर्सेज में जा सकते हैं, जैसे कि आपने बारहवीं का टेन प्लस टू का जिक्र किया, तो ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन में किस तरह से शिक्षा प्राप्त की जा सकती है अगर हम बात करें बारहवीं के बाद की, टेन प्लस टू के बाद की?
जी, जी। जी, जी। जी भारत में बहुत से विश्वविद्यालय हैं, महाविद्यालय हैं जहां, और कई सेंट्रल यूनिवर्सिटी हैं जहां बीएससी, एमएससी, एमए in yogic science then PhD कराया जाता है।
जी। जी।
अब बीएससी के लिए कई महाविद्यालय और जो यूनिवर्सिटियाँ हैं, विश्वविद्यालय है, इस पर अब एक एंट्रेंस टेस्ट कराती हैं, बच्चे को उसको क्वालिफाई करना होता है, उसके बाद वो बीएससी में एडमिशन लेता है। तो जैसे आपको बता दूं कि नई शिक्षा नीति में अब जो आ गया है कि आप अगर एक साल का करेंगे कोर्स तो आपको सर्टिफिकेट मिलेगा, दो साल का करेंगे डिप्लोमा, तीन साल में आपको डिग्री, और चौथे साल में आप इसको मर्ज करके हम ऑनर्स में ले जाएंगे, योगा ऑनर्स में। तो कहीं भी विश्वविद्यालय में, सेंट्रल यूनिवर्सिटी गढ़वाल में भी अपनी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, वहाँ है, गुरुकुल कांगड़ी है, देव संस्कृत विश्वविद्यालय है, तो कई ऐसे विश्वविद्यालय, गुरु राम राय विश्वविद्यालय है, गुरुकुल कांगड़ी है, जहाँ आप बच्चा जाकर अपना एडमिशन ले सकता है स्नातक स्तर पर।
जी।
स्नातक के बाद फिर स्नातकोत्तर की बात करें, अगर बच्चा बीकॉम करके एम कॉम बी कॉम कर लिया है, बीए कर लिया है, बीएससी कर लिया है, बीबीए, और मन में इच्छा है कि योग करें, क्योंकि आज योग हर एक व्यक्ति योग करना चाह रहा है, वो किसी भी फील्ड का हो, उसका एक मुख्य कारण ये भी है कि वो उसके उसमें पर्सनल इंटरेस्ट है।
जी। बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि योग से हेल्थ बेनिफिट एक अभी कोरोना काल में हमने देखा ही, तो बच्चों के लिए एक बहुत अच्छा ये स्कोप है। उसके बाद आप एमएससी कर सकते हैं। एमएससी में भी कई यूनिवर्सिटियाँ अल्टरनेटिव थेरेपी में एमएससी कराती हैं, MSc in yogic science, MSc in naturopathy, तो ये नेचुरोपैथी एंड योगा, तो ऐसे करके आप कर सकते हैं।
जी।
उसके बाद देन ये सबसे अच्छी बात है कि दो तीन साल में यूजीसी नेट ने भी इसको एक विषय के रूप में स्वीकार किया है।
जी।
पहले जो यूजीसी नेट की परीक्षा होती थी, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन जो को परीक्षा कराता था, तो उनमें ये देखा जाता था कि जो हमारा योग है वो दर्शन के संग मिक्स था।
जी।
लेकिन माननीय प्रधानमंत्री जी के आने से ये रहा है कि योग को एक अपनी अलग पहचान मिली है। तो योग के जो विद्यार्थी हैं, योग को जो पढ़ना चाहते हैं, तो वो यूजीसी नेट की तैयारी कर सकते हैं और बहुत अच्छा, अगर वो अच्छा उसमें अपना स्थान पाते हैं तो जेआरएफ जूनियर रिसर्च फेलोशिप कहते हैं, तो बहुत अच्छी उनको रिसर्च फेलोशिप तीन साल तक मिलती है। उसके बाद भी कंटिन्यू अगर रिसर्च करना चाहते हैं तो उसमें भी उनको आगे जाके मिलता है।
जी बिल्कुल, उच्च शिक्षा की बात हम इस कार्यक्रम में आगे भी करेंगे।
जी जी
डॉक्टर जोशी, जैसे कि आपने बताया कि योग से जुड़े हुए, योगी साइंस से जुड़े हुए विभिन्न कोर्सेज हैं और हम देखते हैं कि डॉक्टरी इंजीनियरिंग है, मेडिसिन का क्षेत्र होता है, उसमें पैरामेडिकल है, अलग-अलग क्षेत्र होते हैं, मेडिसिन के क्षेत्र हैं, पैरामेडिकल के क्षेत्र हैं, विभिन्न क्षेत्र होते हैं।
जी। जी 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 जी
तो योगिक साइंस में भी क्या ये जो आपने कोर्सेज बताए हैं, तो इनके लिए योग्यता क्या होनी चाहिए?
जी जी।
किस तरह से एक विद्यार्थी, एक बच्चा ये सोचे कि मैं योगिक साइंस में, योग में अपने भविष्य को बनाना चाहता हूँ, तो उसे क्या बेसिक योग्यताओं की ज़रूरत है जिससे वो इन कोर्सेज में एडमिशन ले सके और अपने भविष्य को बना सके?
देखिए, जैसे मैं आपकी बात कहूँ कि अगर बच्चे को योगा थेरेपिस्ट बनना है, थेरेपी के क्षेत्र में जाना है, तो उसकी साइंस होनी चाहिए और साइंस में भी ह्यूमन बायोलॉजी, क्योंकि मैंने आपसे पहले भी कहा कि एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी, जिसको शरीर रचना एंड क्रिया विज्ञान कहते हैं, तो जब बच्चा उसको पढ़ेगा तब जाकर आगे थेरेपी में अपना कैरियर बना सकता है।
जी। जी।
वैसे आपका फिलॉसफी, दर्शन वाला पार्ट, अगर मैं बात कहूँ आपको कि एक यूएस अलायंस करके अभी आजकल बहुत चलता है, पूरा फॉरेनर्स जो पूरा हम योगा टूरिज्म है, क्योंकि ऋषिकेश जो है हमारा कैपिटल है पूरे वर्ल्ड का योगा का, तो वहाँ पूरे जो फॉरेनर्स, जी योग नगरी ऋषिकेश, तो वहाँ जो पूरा फॉरेनर्स आता है वो जिस कोर्स को करने का आता है उसको कहते हैं टीटीसी, टीचर ट्रेनिंग कोर्स, वो यूएस अलायंस कराता है।
जी। जी बिल्कुल। योग नगरी ऋषिकेश है। जी बिल्कुल। जी।
तो यूएस अलायंस में 200 आवर्स और 300 आवर्स का कोर्स होता है, जहां अगर बच्चा का बैकग्राउंड एनाटॉमी का नहीं है, वो आर्ट बैकग्राउंड का है, तो उसको बॉडी के बारे में बताया जाता है कि आप, क्योंकि अभी जो सबसे ज़्यादा फेमस जो योग है तो वो एनाटॉमी में हम बात करें तो आसन, प्राणायाम, मुद्रा एंड बंध एंड षटकर्मा, they are the important part.
बिल्कुल। जी।
तो ये पार्ट को सीखने के लिए ये 200 आवर्स में उसको बॉडी की एनाटॉमी पढ़ाई जाती है, क्योंकि एनाटॉमी जब तक हमको मालूम नहीं होगी तब तक हम थेरेपी में नहीं जा सकते। और आसन कराना है तो उसकी क्या राइट टेक्निक है, क्योंकि आज पूरे विश्व में योग है लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि उसकी राइट टेक्निक क्या है।
बिल्कुल।
तो बच्चे को जब फ्यूचर बनाना है तो थोड़ा उसको एनाटॉमी में अपना ध्यान देना पड़ेगा। प्लस अगर हम यूरोपियन कंट्रीज़ में चले जाएं तो वहाँ आपका लोगों की फिज़िकल अवेयरनेस बहुत ज़्यादा है, तो वो आसन वाले पार्ट को छोड़ के मेडिटेशन पे ज़्यादा जाते हैं।
जी।
तो वहाँ आपका दर्शन वाला पार्ट, फिलोसफी, फिलोसफी वाला पार्ट, जैसे आपका हमारे उपनिषद हैं, भगवत गीता है, इनका अध्ययन और इनसे जो निचोड़ निकल के आया तो इन पे आपकी बहुत अच्छी कमांड होनी चाहिए। पूरी यूरोपियन कंट्री में योग निद्रा है, योग निद्रा एक रिलैक्सेशन टेक्निक है माइंड की। तो मैंने आपको पहले ही बताया कि और जो हमारे जो ऋषिज हैं वो बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, वो पहले ही जानते थे कि how to control your body and mind.
बिल्कुल।
तो बॉडी और माइंड को कंट्रोल कब कर पाएंगे? जब हमको अपने ग्रंथों की नॉलेज होगी। तो इसमें बच्चों के लिए बहुत अच्छा स्कोप है।
बिल्कुल।
उसमें सबसे पहले जो हमारा फीडबैक आता है कि कम्युनिकेशन स्किल बच्चे को अच्छी करनी चाहिए, आपकी संस्कृत में अच्छी कमांड होनी चाहिए, आपकी इंग्लिश में अच्छी कमांड होनी चाहिए और आपकी एनाटॉमी बहुत बढ़िया होनी चाहिए।
जी।
तो आप इस कोर्स में एडमिशन लेकर अपना, अपनी हेल्थ के साथ साथ समाज, समाज का एक अच्छा कल्याण कर सकते हैं और समाज के साथ अपने देश को भी एक अच्छा स्थान प्राप्त करा सकते हैं।
बहुत सुंदर डॉक्टर जोशी।
जी।
ऋषि मुनियों से योग हमें विरासत में मिला है और आज पूरे विश्व पटल पर योग का डंका बज रहा है, योग का परचम लहरा रहा है।
जी। जी। जी।
डॉक्टर जोशी, इन कोर्सेज को करने के बाद अब हम रो- रोजगार पर आते हैं, आजीविका पर आते हैं, तो योग के क्षेत्र में किस तरह से आजीविका की संभावनाएं आप देखते हैं?
जी जी। जी जी। बहुत सुंदर को प्रश्न है आपका।
जी।
इसमें ऐसा है कि कभी-कभी स्टूडेंट का ऐसा होता है कि शॉर्ट टर्म कोर्स करना है और बाहर निकलना है, अब्रॉड जाना है, तो उसके लिए वो यूएस अलायंस का कोर्स 200 आवर और 300 आवर्स का कोर्स करके बाहर जा सकता है। उसके लिए उसको कोई भी डिप्लोमा, सर्टिफिकेट, अदर कोर्स करने की ज़रूरत नहीं है। वो अपना 200 आवर्स का टीटीसी कोर्स करे, जिसको बोलते हैं टीचर ट्रेनिंग कोर्स। उसमें उसका रजिस्ट्रेशन नंबर होता है और वो अब्रॉड जा सकता है। सेकेंडली अगर हम बात करें कि अपने हिंदुस्तान में रहकर, तो मैंने आपको वाईसीबी का बताया था कि वाईसीबी भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक बहुत अच्छा प्रोग्राम है जो सर्टिफिकेशन कोर्स देता है आपको बिकम एक certified as a yoga therapist, कि आप अगर एक योग के फील्ड में हैं तो आपको एक सर्टिफाइड होना चाहिए।
जी। बिल्कुल।
तो हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और आयुष डिपार्टमेंट ने ये बहुत अच्छी तर्ज पे योग के विद्यार्थियों के लिए कि वो इन सर्टिफिकेट कोर्सेज को क्वालिफाई करें और अपना कैरियर बनाए। अब हम बात करते हैं कि योगा टूरिज़्म, क्योंकि टूरिज़्म में मैंने आपको पहले ही बताया कि ऋषिकेश हमारी वर्ल्ड कैपिटल है, तो आप टूरिज़्म के क्षेत्र में आजकल जो टूरिज़्म का रुझान रुझान है, जी जी जी, उसी पे आ रहा हूँ मैं कि टूरिज़्म है, टूरिज़्म में मैंने आपको पहले ही बताया कि व्यक्ति की जो नीड है कि मैं फिट कैसे रहूँ, फिटनेस, तो हाँ, तो योगा फॉर फिटनेस थीम पर आजकल कई टूरिज़्म चल रहे हैं और कई ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जो भारत में हैं, जो होटल इंडस्ट्री है, वहाँ योग को प्रमोट किया जा रहा है।
आजकल डॉक्टर साहब एडवेंचर टूरिज्म का काफ़ी ज़माना चल रहा है। जी जी। जी बिल्कुल, स्वास्थ्य सर्वोपरि है। जी बिल्कुल। जी।
क्योंकि आज जितना हमारी सेडिमेंट्री लाइफ स्टाइल हो गई है, तो वहाँ अगर हमको कोई सेफ रख सकता है तो योग। वो कैसे कि योग में हमारी फिजिकल अवेयरनेस की बात हम करते हैं कि हम फिजिकल एक्टिव रहें, हम ब्रेथ अवेयरनेस की बात करते हैं कि और ब्रेथ वर्क पे हम बात करते हैं जिसको हम प्राणायाम कहते हैं, आजकल मॉडर्न टेक्नोलॉजी में उसको ब्रेथ वर्क कहते हैं कि आप श्वास पे कितना, how to breath.
जी।
तो ये सब चीज़ें जब टूरिज़्म में व्यक्ति स्ट्रेस, अपने ऑफिस में स्ट्रेस है, काम में स्ट्रेस है, तो इन स्ट्रेस से रिलीज़ करने के लिए जब वो टूरिज़्म में जाता है तो टूरिज़्म में अपने आप को वैसे ही रिलैक्स करता है और थोड़ा अगर वो बॉडी में योग अभ्यास को अपनी नियमित अभ्यास करे तो उसको डेफिनेटली, अब एकदम तुरंत नहीं, after a period of time जब आप रेगुलर प्रैक्टिस करते हो डेफिनेट क्या ये फ़ायदा देगा।
जी जी। बिल्कुल।
तो टूरिज़्म में हमारा योग का बहुत अच्छा चार्मिंग कैरियर है। उसके बाद हम बात कर सकते हैं कि गवर्नमेंट की तरफ से आयुष वेलनेस सेंटर बनाए गए हैं, तो वहाँ वेलनेस इंस्ट्रक्टर की पोस्ट निकलती है, जहाँ आप सर्टिफिकेट वाईसीबी का सर्टिफिकेट लेकर आप अप्लाई कर सकते
बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी डॉक्टर साहब, हम हम बात करना चाहेंगे उच्च शिक्षा की, जैसा कि हमने अभी जिक्र भी किया, तो उच्च शिक्षा में नेट है, जेआरएफ है, पीएचडी है, वहाँ पर किस तरह से विद्यार्थी जा सकते हैं और वहाँ पर इसमें शोध कर सकते हैं योग के विषय में?
हैं। जी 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 जी। अब हम बात करते हैं उच्च शिक्षा में।
जी।
आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि जो बच्चे अगर इसको लंबा अपने एज ए सब्जेक्ट स्टडी में जिनकी रुचि है, वो उनको मेरा ये सुझाव है कि इसके लिए आपको कोई कोचिंग वगैरह करने की ज़रूरत नहीं। आप बीएससी से जो यूजीसी नेट का पूरा सिलेबस है वो आपके हर एक यूनिवर्सिटी में जो यूजीसी की तरफ से सिलेबस आया है, अगर आप बीएससी में अपने जितने हठ ग्रंथ हैं तो हमारे नौ प्रमुख जो ग्रंथ हैं, ईशादि नौ उपनिषद कहते हैं, उनके लिए आप उनको अध्ययन करिए।
जी।
आठ जो प्रमुख उपनिषद है उनको पढ़िए, एनाटॉमी पढ़िए। तो उसका जो यूजीसी का जो यूजीसी नेट का जो सिलेबस डिज़ाइन किया वो ऐसे ही डिज़ाइन किया है कि फर्स्ट जो उसकी यूनिट है उसमें बेसिक इंट्रोडक्शन ऑफ योगा, योग है क्या, फिर then Bhagavad Gita, then Upanishad, then फिर एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी, फिर then Patanjali योग सूत्र को अलग से दिया गया है उसके चार अध्यायों के बारे में।
जी। बिल्कुल।
उसके बाद फिर आपका डाइट एंड न्यूट्रिशन पढ़ते हैं हम, और क्योंकि साइकोलॉजी योगा, क्योंकि काउंसलर के रूप में भी काम करते हैं योगा इंस्ट्रक्टर, तो साइकोलॉजी भी हम बच्चे को पढ़ाते हैं और उसमें नेट के सिलेबस में है, उसके संग डाइट एंड न्यूट्रिशन। फिर आ जाती है बात योगा थेरेपी, और फिर देन उसका प्रैक्टिकल पार्ट कि आपको कराना कैसे है।
जी।
तो ऐसे करके ये टेन यूनिट में यूजीसी ने अपना जो योगिक साइंस का है योगा, उसको सिलेबस डिज़ाइन किया है। तो बच्चा अगर बीएससी से मेहनत करे और एमएससी के सेकंड और थर्ड सेमेस्टर में अटेम्प्ट करे, और यूजीसी जो नेट की जो परीक्षा है वो साल में दो बार होती है, और उन परीक्षाओं में अपना आवेदन करे, और डेफिनेटली अगर वो अच्छी रैंक में आते हैं तो उनको एक अच्छी गवर्नमेंट की तरफ से एक स्कॉलरशिप गवर्नमेंट देती है। और ये और अच्छी बात है कि अगर बच्चा कोई जेआरएफ निकाल ले, नेट क्वालिफाइड है, तो वो यूनिवर्सिटी में जो पीएचडी का एंट्रेंस होता है उससे वो एग्जेम्प्टेड किए जाते हैं।
जी।
वो डायरेक्ट आप इंटरव्यू में वाइवा के लिए उनको आपको रिटर्न देने का नहीं होता।
अच्छा, जी।
तो ऐसा आप अपना पहले से ही ध्येय लेके चलें। और
निश्चित रूप से पहले से ही ध्येय लेके चलें, गहन गहन अध्ययन अगर करते हैं तो निश्चित रूप से वो शोध कार्य में नेट जेआरएफ के माध्यम से काफ़ी कुछ कर सकते हैं, शिक्षा के क्षेत्र में भी जा सकते हैं।
जी। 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 जी जी जी।
डॉक्टर साहब, योग का ये जो क्षेत्र है, क्या ये पूर्ण रोजगार का क्षेत्र है? इसमें जो रोजगार की गारंटी की बात अगर हम करें तो क्या ये पूर्ण रोजगार है?
जी जी।
इस पर आपके क्या विचार हैं?
ये पूर्ण रोजगार का विषय है और अपने साथ साथ जी जी।
जी, और आप तो शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं। जी।
अपने साथ साथ वो दूसरों को भी रोजगार दे सकता है, क्योंकि वो अगर एक अच्छा योगा सेंटर बनाए, योगा जहाँ आपकी योगा थेरेपी हो और आके लोग मेडिटेशन करें, बॉडी की क्लीनिंग करें, क्योंकि हमारे योग में जो पहला है वो षटकर्म कहा गया है।
जी।
जैसे आयुर्वेद में पंचकर्मा का विधान है बॉडी क्लीनिंग के लिए, हमारे जो योग में है कई अब्रॉड में सेंटर्स हैं जहाँ सिर्फ आपको षटकर्म सिखाया जाता है कि बॉडी को कैसे क्लीन करना है। तो बच्चा अपना अगर अच्छा सेंटर डेवलप करे, इसमें सबसे प्रमुख बात है कि स्टूडेंट को नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि आज योग के क्षेत्र में एमबीबीएस के स्टूडेंट योग गवर्नमेंट ने एमबीबीएस, क्योंकि एमबीबीएस वाले बच्चों की भी इंटर्नशिप में वो लर्न करते हैं आयुष के सब्जेक्ट को, तो ऐसे में अपना स्थान बनाने के लिए बच्चों को प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए।
बिल्कुल, बहुत सही बात।
दूसरा, अगर बच्चा अच्छा नॉलेज गेन करता है तो रिसर्च में, जैसे आपने कहा शोध के विषय में, तो जो हमारा एम्स है ऑल इंडिया मेडिकल इंस्टीट्यूट, यहाँ भी शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट योग के नाम पे निकलते हैं। और जी जी, और एक मैं आपको और बताता हूँ, सी C R Y N, आपने सुना होगा central counselling of research in yoga and naturopathy, यहाँ भी बच्चे आवेदन करके अब्रॉड, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इनको अब्रॉड भेजती है, जहाँ आपके कल्चर और रिसर्च पे बहुत ज़्यादा काम होता है।
जी, निश्चित रूप से अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान में। जी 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 जी। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, अभी आपने एम्स का नाम लिया, तो योगिक शिक्षा के लिए जो संस्थान का चुनाव है वो किस तरह से विद्यार्थी करें और कौन-कौन से ऐसे महत्वपूर्ण संस्थान हैं, जैसे कि आपने बात भी करी, इसी बात को हम आगे बढ़ाएंगे।
जी। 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 जी, अगर हम बात करें ऑल ओवर इंडिया की, तो साउथ में बेंगलोर में एस व्यासा स्वामी विवेकानंद शोध संस्थान के नाम से वो अच्छी यूनिवर्सिटी है।
जी।
कुवलयानंद जो योग के, जिन्होंने योग में बहुत ज़्यादा रिसर्च वाला काम किया, तो स्वामी केवल्यानंद अगर हम बाहर की बात करें। उसके बाद हम आ जाएं अगर अपने uttarakhand में, तो uttarakhand में आपका देव संस्कृति विश्वविद्यालय और Gurukul Kangri, Shri Guru Ram Rai university, central university Garhwal, तो हर एक यूनिवर्सिटी है जहाँ योग पे बहुत काम चल रहा है और योग ने अब अपने विश्वविद्यालय में एक अलग सी पहचान बना ली।
जी। जी।
क्योंकि एनईपी में भी जोर दिया गया है कि योग को शामिल किया जाए और योग को हर एक बच्चे को ये कहा जाए, और बच्चों का भी रुझान है क्योंकि ये प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है और जब इसको बच्चे यूज़ करते हैं प्रैक्टिकल अपने जीवन में योग अपनाते हैं, एक अच्छी दिनचर्या की तरफ आपको प्रमोट करता है, तो बच्चा का स्वास्थ्य भी अच्छा होता है। दूसरा जो हमारा भारत है ये स्पिरिचुअल एनलाइटमेंट के लिए पहले से ही केंद्र रहा है, क्योंकि जो योग है वो गुरु शिष्य परंपरा पर आधारित है।
जी।
तो बहुत से फॉरेनर, जब हम टूरिज़्म की बात करते हैं तो अपने गुरु के आश्रम में आकर, आश्रम पद्धति में रहकर इस विद्या को ग्रहण करते हैं। अगर आप पुराना भी जाएंगे तो गुरु शिष्य परंपरा से ही ये पूरी विद्या चली हुई आई है।
निश्चित रूप से योग जो है वो संपूर्ण जीवन है, जीवन की शैली है और योग का इतना अच्छा ये रोचक विषय है।
जी जी जी।
मुझे लगता है करियर के रूप में अगर जो बच्चे विद्यार्थी इसमें आना चाहते हैं उनका भविष्य अच्छा होगा, स्वस्थ वो रहेंगे, स्वास्थ्य के प्रति जागरूक भी रहेंगे। डॉक्टर साहब, देश और विदेश में योगिक जो साइंस है, योग विद्या है, इसकी क्या संभावनाएं हैं?
जी।
क्योंकि देखने को मिलता है कि योग की जो बढ़ती लोकप्रियता है इससे योग देश में ही नहीं विश्व में और विदेशों में बहुत ज़्यादा इसका क्रेज़ हो गया, फैशन बन के उभरा है योग।
जी। जी जी।
और योग के जो ट्रेनर होते हैं, इस तरह से हम वहाँ पे योग ट्रेनर के रूप में बच्चे जा सकते हैं, इस पर आप बताएं।
जी। जी जी। देखिए, विश्व पटल में योग आज पूरा छाया है, इसका मैंने आपको पहले भी बताया कि जो लोग योग की तरफ क्यों आ रहे हैं, तो पहला जो है वो पर्सनल है कि जब तक आपकी फिटनेस नहीं होगी तब तक आप कुछ काम नहीं कर सकते।
बिल्कुल। जी।
तो योग ने, क्योंकि हमारे ऋषि मुनि द्वारा प्रदत्त विद्या है, तो जो योग का सबसे फेमस पार्ट पूरे वर्ल्ड में है उसको कहते हैं हठ योग, और हठ योग के अंतर्गत ही ये सब चीज़ें आते हैं।
जी।
तो हम बात करें कि जो मॉडर्न योगी कहा जाते हैं, जो फादर फादर ऑफ मॉडर्न योग कहा जाता है, तो टी कृष्णमाचार्य जी को कहा जाता है।
जी।
तो इनके शिष्य अयंगर हुए थे और प्रतापी जॉयस हुए थे, जिनने अष्टांगा और विन्यासा, विन्यासा एक ऐसा यौगिक अभ्यास है जिसमें ब्रीदिंग के संग हम पूरा बॉडी को अवेयरनेस के संग प्रैक्टिस करते हैं।
जी।
तो अगर आप बाहर की बात करें तो जितनी भी अब्रॉड हैं वहाँ अगर आप यूरोपियन में चले जाएं तो वहाँ मेडिटेशन पे बहुत ज़्यादा काम हुआ है कि स्टूडेंट अलग अलग तरह से मेडिटेशन सीखे।
जी।
और जो मैंने आपको कोर्स की बात करी कि टीटीसी 200 और 300 आवर्स का टीटीसी कोर्स करेंगे तो डेफिनेटली दे उनको जॉब भी मिलेगा और वो और बच्चों को भी आकर्षित करेंगे।
जी। जी। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, योगिक थेरेपी में अगर करियर बनाना चाहते हैं तो उसके लिए क्या कुछ करना चाहिए, क्या कुछ योग्यताएं हैं?
योगा थेरेपी में कैरियर बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपनी एनाटॉमी और फिजियोलॉजी और बायोमैकेनिक्स और किंसोलॉजी, ये फिजियोथेरेपी में भी एक सब्जेक्ट होता है कि आपके जो बॉडी पार्ट्स हैं वो कैसे मूव कर रहे हैं और कितनी उनकी लिमिटेशन है, कितना उसका मूवमेंट होना चाहिए।
जी। जी।
जब बच्चे की एनाटॉमी अच्छी होगी, उसकी फिजियोलॉजी अच्छी होगी, जब वो अपनी शरीर रचना के बारे में जानने लग जाएगा, क्योंकि थेरेपी एक बहुत बड़ा विषय है। तो हमारे योग में कहा भी गया है, अगर मैं आपको अपने एक यौगिक टेक्स्ट का उदाहरण दूं तो कहा गया है कि प्राणायामेन युक्तेन सर्वरोग क्षयो भवेत्, अयुक्त अभ्यास योगेन सर्वरोग समुद्भव।
जी। जी।
मैं थोड़ा हिंदी में भी ट्रांसलेट करूंगा इसको कि अगर, क्योंकि योग एक साइंस है और जहां आप बॉडी की बात करते हैं तो हर एक प्रैक्टिस को you have to do carefully और आपको टेक्निक पता होनी चाहिए।
बिल्कुल।
तो योग में कहा गया, हमारा हठ प्रदीपिका एक ग्रंथ है जो स्वात्मा राम जी ने लिखा है, तो वहाँ कहा गया है कि आपको प्राणायाम का अभ्यास अगर आप प्रॉपर तरीके से करते हैं तो डेफिनेटली शरीर में ऐसा कोई रोग नहीं है जिसको, जिसका निदान नहीं किया जा सकता।
जी।
और आप गलत करते हैं तो आपके शरीर में रोग भी उत्पन्न हो सकता है। इसमें मैं थोड़ा आपको बताऊं कि जो हमारी योगा, जैसे एक तो हम पढ़ते हैं human system according to medical science, लेकिन हमारे ऋषियों ने भी human system according to yoga, तो उन्होंने जैसे हम ये वेन्स की बात करते हैं, आर्टरीज की बात करते हैं, तो उन्होंने नाड़ियों की बात की है जहाँ प्राणिक एनर्जी, क्योंकि पूरा प्राण ऊर्जा जो है वो नाड़ियों में प्रवाहित होती है, तो साढ़े तीन लाख नाड़ियों की चर्चा हमारी की गई है।
बिल्कुल, योग, जी। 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 जी।
जो हम ब्रीदिंग करते हैं, ये लेफ्ट नॉस्ट्रिल से ईड़ा नाड़ी, पिंगला नाड़ी, सुषुम्ना नाड़ी, तो उन्होंने कहा है कि जो योगा थेरेपी है, बीमार क्यों हो रहा है व्यक्ति, कि उसके अंदर प्राणिक एनर्जी की कमी है, तो उस प्राणिक एनर्जी को हम योग की प्रैक्टिस से इन्हांस कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं।
जी। जी। डॉक्टर साहब, प्रतियोगिता परीक्षाओं पर हम आते हैं, तो क्या आपको लगता है योग का ये जो विषय है ये प्रतियोगिता परीक्षाओं की दृष्टि में महत्वपूर्ण है?
जी। जी।
क्या कहना चाहेंगे इस पर जो लोग प्रतियोगिता परीक्षाओं को देना चाहते हैं, योग जिनका सब्जेक्ट है?
नहीं, जिनको कैरियर बनाना है, और मैंने आपको पहले भी बताया कि जो फाइनेंशियली वीक है हमारे बच्चे, और लेकिन योग में उनकी अच्छी कमांड है, प्रैक्टिकल में अच्छी कमांड है, तो डेफिनेटली वो थ्योरी का जो अच्छा अध्ययन करते हैं, उपनिषद पढ़ते हैं, गीता पढ़ते हैं, एनाटॉमी पढ़ते हैं, तो गवर्नमेंट की तरफ से उनको एक अच्छा ऑफर है कि they qualify UGC NET exam और उसमें अच्छी रैंक लाएँ, जेआरएफ क्वालिफाई करें, तो एक अच्छा रिसर्च और अपना कई ऐसे अ, मैंने आपको बताया वाईसीबी में और एम्स में शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट निकलते हैं जहां बच्चे अपने आजीविका कमाकर उन रिसर्च प्रोजेक्ट में काम कर सकते हैं।
जी। जी।
तो अपने पढ़ाई के साथ साथ उनका जो मानदेय है वो भी उनको मिलता रहेगा और एक अच्छा आपका समाज में एक अच्छे समाज का निर्माण हम कर सकेंगे।
जी। डॉक्टर साहब, आप कुछ हमारे व-, दर्शकों के लिए, व्यूअर्स के लिए टिप्स देना चाहें? जी।
आ, मैं सभी दर्शकों से यही कहना चाहूँगा कि आ, जब 24 घंटे होते हैं तो 24 घंटे में से एक घंटा अपने लिए ज़रूर दीजिए, क्योंकि जब हम हठ योग की बात करते हैं, आज मैंने आपको कहा कि व्यक्ति क्यों योग करना चाह रहा है कि अपनी फिटनेस के लिए, क्योंकि उसके लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर हैं, बहुत सी बीमारियां हैं, एकदम स्ट्रेस ले रहे बच्चे नशे की तरफ जा रहे हैं, तो योग में स्पिरिचुअल एनलाइटमेंट तो होता है।
बिल्कुल।
जब आप प्रॉपर तरीके से अपनी बॉडी के लिए अवेयर हो जाएंगे, तो अपने शरीर के लिए जब अवेयर होंगे तो आपको पता है आपको क्या खाना है, क्या नहीं खाना, कैसी आपकी दिनचर्या होनी चाहिए। तो एक हम अच्छे समाज, पहले अच्छा परिवार, अच्छा समाज, फिर अच्छे राष्ट्र का निर्माण कर सकते हैं। और वो दिन दूर नहीं जो फिर से हमारा देश विश्वगुरु कहलाएगा और इस योग के द्वारा ही फिर से हम विश्व पटल में छाएंगे। और मेरा सभी से अनुरोध है कि योग को नियमित करें, अपने एक जीवनचर्या में शामिल करें, तो आपको स्वास्थ्य की प्राप्ति तो होगी और in a deeper after period of time आपको जो स्पिरिचुअल एनलाइटमेंट आप में होगा उसका आनंद भी आपको मिलेगा योग से।
बिल्कुल, और योग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे जीवन के लिए, इसकी उपयोगिता काफ़ी व्यापक है।
जी।
डॉक्टर साहब, आप हमारे इस कार्यक्रम में शामिल हुए, आपने बहुत ही सुंदर चर्चा के माध्यम से हमारे व्यूअर्स को जानकारी दी, इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो दर्शकों, ये था आज का हमारा कार्यक्रम जिसमें आज हमने योग विज्ञान में करियर संभावनाओं पर बातचीत की। हमें आशा है कि आपको इस कार्यक्रम के माध्यम से ज़रूर मार्गदर्शन मिला होगा। अगले अंक में आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए हम आपसे लेते हैं विदा। नमस्कार।